नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Suvidyaa में। आज की क्लास में हम बात करेंगे निबंध कोरोना वायरस एक वैश्विक महामारी। तो सबसे पहले हम इसकी प्रस्तावना देख लेते हैं। पहला सुख निरोगी काया। यह कथन हमें बतलाता है कि स्वस्थ शरीर ही मनुष्य की सबसे महत्वपूर्ण पूंजी है। एक अमीर रोगी से कहीं ज़्यादा खुश और शांति में एक स्वस्थ, चाहे वो गरीब हो या अमीर व्यक्ति होता है। दुनिया में बहुत सारे माध्यम हैं जिनके कारण एक स्वस्थ मनुष्य किसी रोग से संक्रमित हो सकता है। संक्रमित रोग कई प्रकार के सूक्ष्म जीवों के माध्यम से फैल सकते हैं, जो आकार में अत्यंत सूक्ष्म होते हैं, माइक्रोस्कोपिक होते हैं, जैसे विषाणु, वायरस, जीवाणु, बैक्टीरिया, कवक, फंजाई, परजीवी यानी पैरासाइट। ये प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को संक्रमित कर सकते हैं। ओके, तो ये पोर्शन जो है हमारा प्रस्तावना के अंतर्गत आ जाएगा। अब इसके बाद हम देख लेते हैं कि कोरोना वायरस क्या है। यह एक अति सूक्ष्म विषाणु है जो केवल जीवित कोशिकाओं में ही वृद्धि कर सकता है। शरीर के बाहर ये मृत या मरे के समान होता है, क्रिस्टल जैसा होता है, परंतु जैसे ही ये किसी जीवित कोशिका या शरीर के अंदर जाते हैं, जीवित हो जाते हैं। ये इतने सूक्ष्म होते हैं कि नग्न आँखों द्वारा इन्हें नहीं देखा जा सकता, अर्थात इनको देखने के लिए इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की ज़रूरत होती है। अब हम देखते हैं इसकी उत्पत्ति या ओरिजिन कैसे हुआ। कोरोना की उत्पत्ति सबसे पहले 1930 में एक मुर्गी में हुई थी और इसने मुर्गी की श्वसन प्रणाली को प्रभावित किया। आगे चलकर कई जानवरों में यह पाया गया। इन सब के बाद 2019 में दोबारा इसे चीन में देखा गया, चीन के वुहान में देखा गया और धीरे-धीरे यह पूरे विश्व में फैल गया। अब हम देख लेते हैं कि वास्तव में कोविड नाइन्टीन ही नाम क्यों रखा गया है। तो कोविड नाइन्टीन क्या है? तो विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कोरोना का नाम क्या रखा है? C O V I D one nine रखा है, जहाँ पर सी ओ का मतलब क्या है? कोरोना है। वी आई का मतलब है वायरस यानी विषाणु, और डी से अभिप्राय है डिजीज़, और 19 क्योंकि ये 2019 से शुरू हुआ है, 2019 के साल को मानते हुए यहाँ पर 19 का प्रयोग किया गया है।
इस वायरस को सबसे पहले चीन के वुहान में देखा गया था और जब यह पूरे विश्व में फैल गया तो डब्ल्यू एच ओ द्वारा इसे वैश्विक महामारी घोषित कर दिया गया है। लक्षण देख लेते हैं। इस बीमारी के लक्षण एकदम फ्लू जैसे मिलते हैं, फ्लू से मिलते जुलते हैं, जिसमें पहले सूखी खांसी और बुखार आता है। एक हफ्ते के बाद सांस लेने में परेशानी होने लगती है। इन लक्षणों का हमेशा मतलब यह नहीं है कि इस वायरस का संक्रमण हो ही, लेकिन कोरोना वायरस के गंभीर मामलों में निमोनिया, सांस लेने में तकलीफ, ज़्यादा परेशानी होना, किडनी खराब होना, यहाँ तक कि मृत्यु तक की भी संभावना रहती है। कोरोना के संक्रमण के बढ़ते खतरे को देखते हुए सावधानी बरतने की ज़रूरत है ताकि इसे फैलने से रोका जा सके। मुख्य लक्षण क्या-क्या हैं? सबसे पहले हम देख सकते हैं सूखी खांसी होती है, बुखार आ सकता है, ठीक है ना। बुखार जो है वो लगभग सौ डिग्री तक बुखार रहता है, गले में खराश, सांस लेने में तकलीफ हो सकती है। अब इसने कौन-कौन से क्षेत्रों को प्रभावित किया है, क्या-क्या प्रभाव पड़े हैं, बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं गए हैं क्योंकि इससे अलग-अलग शिक्षा पर क्या प्रभाव पड़ा है या व्यवसाय पर क्या प्रभाव पड़ा है, इन पर अलग-अलग पीपीटीज आपको मिल जाएंगी। तो कोरोना पूरे विश्व में अपने पांव पसार चुका है तथा ऐसा कोई संगठन नहीं जिस पर इसका प्रभाव देखने को न मिला हो। कोरोना वायरस ने आर्थिक स्थिति, परिवहन, शिक्षा, व्यापार, मानसिक स्थिति, नौकरी, स्वास्थ्य सभी क्षेत्रों को प्रभावित किया है। बचाव हम देख लेते हैं। कोरोना का संक्रमण बड़ी आसानी से फैल जाता है और इसकी कोई दवा नहीं है, अतः कुछ ऐसे कदम जो हम निजी तौर पर ले सकते हैं और खुद को कोरोना से बचा सकते हैं। हाथ बार-बार धोएं, अपने मुंह को बार-बार ना छुएं, सबसे पाँच छः फीट की दूरी बनाकर रखें, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाएं, मास्क लगाएं और कम से कम 20 सेकंड तक साबुन से हाथ धोएं। इसके बाद हम फाइनली कंक्लूजन देख लेते हैं, निष्कर्ष देख लेते हैं। सतर्क रहें, स्वच्छ रहें, स्वस्थ रहें। कोरोना का समाप्त करने के लिए सरकार द्वारा जारी दिशा निर्देशों का सख्ती से पालन करें। इससे पहले भी मानव जाति कई महामारियों से जूझती रही है और उससे विजय हासिल की है और इसी तरह कोरोना का भी हम साथ मिलकर हराएंगे। आप सभी घर पर रहें, सुरक्षित रहें। सो वीडियो अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।